हेलो दोस्तों, मैं हूँ शिवानी और स्वागत है आपका Shivani Ki Rasoi में। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार palak ke pakode की रेसिपी, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बहुत ही इजी और सिंपल रेसिपी है। तो आप लोग भी इस पालक की पकौड़े की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को subscribe करके Bell icon को ज़रूर दबा दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पालक का पकौड़ा बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए पालक का पत्ता। तो यहाँ पे हम पालक का पत्ता ले लिए थे, जिसको कि हम बारीक कट करके पानी से इसको अच्छे से साफ़ कर दिए थे और उसके बाद इसको हम बाउल में निकाल लिए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे प्याज। तो प्याज को हम कुछ इस तरीके से कट किए हैं। तो एक प्याज लिए थे मीडियम साइज़ का, उसको हम इस तरीके से कट कर लिए थे, उसको हम इसमें डाल देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे आलू। तो यहाँ पे हम दो मीडियम साइज़ के आलू लिए थे, जिसका कि छिलका हटा के इसको इस तरीके से लंबे लंबे और पतले पतले पीसेस में कट करना है। इसको हम कट करके इसमें डाल दिए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्च और अदरक। तो अदरक को हम घिस लिए थे और चार से पाँच हरी मिर्च लिए थे। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डाल सकते हैं। तो चार से पाँच हरी मिर्च को भी हम कट करके इसमें डाल दिए हैं। अब इसमें जाएगा besan. तो यहाँ पे हम आधा कटोरी besan लिए हैं। तो besan डालने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे चार चम्मच चावल का आटा। चावल का आटा डालने से ये जो पकौड़ा है बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। तो हो तो डालें, नहीं तो नहीं भी डाल सकते हैं। तो चावल के आटा की जगह पे चार चम्मच एक्स्ट्रा आप besan ऐड कर लें इसमें। तो चावल का आटा डालने के बाद इसमें हम डाल दिए अजवाइन आधा चम्मच, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, उसका टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। यहाँ पर हम एक चम्मच डाल रहे हैं, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डाल सकते हैं। अब इसमें कुछ भी नहीं डालना है, हाथों से इसको अच्छे से पहले मिक्स करना है। ज़रूरत लगेगा तभी इसमें पानी का इस्तेमाल करना है, नहीं तो पानी इसमें नहीं लगेगा, क्योंकि हम बनाए थे तो पानी नहीं लगा था। इसको हम अच्छे से हाथों से मिक्स करेंगे। तो इस मिक्सचर को हाथों से ही अच्छे से मिक्स करना है ताकि इसमें से पानी छूटे। अगर आप चम्मच से मिक्स करेंगे तो ये अच्छे से मिक्स नहीं हो पाएगा। तो इस तरीके से हाथों से अच्छे से दबाते हुए इसको मिक्स करेंगे। अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप इसमें दो तीन चम्मच पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट मुझे नहीं लगा था ज़रूरत, इसलिए हम इसमें पानी का इस्तेमाल नहीं किए। और आप देख सकते हैं पकौड़े का जो मिक्सचर है कुछ इस तरीके का होना चाहिए। ये देखिए, इसको हम दो मिनट लगा है इसको अच्छे से मिक्स करते हुए और कुछ इस तरीके का पकौड़े का जो मिक्सचर है वो तैयार हो चुका है। इसमें हम पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किए हैं। तो इसको अच्छे से मिक्स कर दिए हैं। तो चलिए अब बारी आती है पकौड़े को फ्राई करने की। तो पकौड़े को फ्राई करने के लिए तेल को पहले अच्छे से गर्म करना है, तभी इसमें पकौड़े फ्राई करेंगे। तो तेल को हम पहले ही से गर्म होने के लिए डाल दिए थे। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें इस मिक्सचर से थोड़ा-थोड़ा लेंगे और इस तेल में डालते जाएंगे। कोई भी आपको शेप बनाने की ज़रूरत नहीं है पकौड़े की, जैसे हाथ में आप ले रहे हो बस वैसे ही आप डालते जाए। एकदम ये ठेला स्टाइल बनेगा, जैसे ठेले पे कागज़ में देता है ना, वैसा ही बिल्कुल टेस्ट भी और देखने में भी बिल्कुल वैसा ही ये पकौड़ा लगने वाला है। तो तेल में जितना हटेगा उतना डाल देंगे और इसको एक तरफ से पहले फ्राई होने देते हैं, तब हम इसको अलट-पलट करेंगे।
तो ये जो पकौड़ा है वो एक तरफ से थोड़ा सा फ्राई हो चुका है, तो इसको हम पलट देते हैं ताकि ये चारों तरफ से अच्छे से फ्राई हो। और आप देख सकते हैं अभी थोड़ा ही सा कलर आया और देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, बिल्कुल ठेला स्टाइल लग रहा है ना ये पकौड़ा। तो चलिए सभी पकौड़े को क्या करेंगे, एक एक करके अच्छे से पलट देते हैं ताकि चारों तरफ से अच्छे से फ्राई हो और क्रिस्पी भी बने और एकदम अच्छा कलर भी इसमें आए। तो सभी पकौड़े को इस तरीके से चम्मच की मदद से अच्छे से पलट देते हैं और चारों तरफ से इसको अच्छे से फ्राई कर लेते हैं क्रिस्पी होने तक। उसके बाद हम आप लोग को दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, सभी पकौड़े को हम अलट पलट के अच्छे से चारों तरफ से अच्छे से फ्राई कर लिया। आप देख सकते हैं कलर भी काफ़ी अच्छा आ चुका है और एकदम क्रिस्पी भी ये पकौड़ा हो चुका है। तो अब हम सभी पकौड़े को तेल में से निकाल लेते हैं और बाकी बचे हुए पकौड़े को भी इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो इसको हम तेल में से अच्छे से निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं इसका कलर काफ़ी अच्छा आया है और एकदम ठेले वाला पकौड़ा लग रहा है ये देखने में। तो सभी पकौड़े को तेल में से निकाल लेते हैं और बाकी बचे हुए पकौड़े को भी हम इसी तरीके से तेल में डाल के फ्राई कर लेते हैं। उसके बाद हम आप लोग को दिखाते हैं। तो यहाँ पे हम सभी पकौड़े को अच्छे से फ्राई कर लिए हैं। अब हम इसको सर्व कर रहे हैं आम की तीखी चटपटी चटनी और टमाटो केचप के साथ। आप इसको हरी चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। शाम के टाइम में आप इसको चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो हम आपको एक तोड़ के दिखाते हैं। ये देखिए अंदर से एकदम सॉफ्ट और ऊपर से एकदम क्रिस्पी और क्रंची बनता है ये पकौड़ा। बिल्कुल ठेला स्टाइल बना है, देखने में भी वैसा ही और खाने में भी उससे भी ज़्यादा अच्छा लगेगा ये पकौड़ा। तो फिर देर किस बात की, जाइए आप लोग भी इसको बनाइए, खाइए। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी। शेयर कीजिएगा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में। तो मैं नेक्स्ट वीडियो फिर से लाऊंगी, तब तक के लिए बाय।